उधर राइबरेली की सरेनी सीट पर बीजेपी से टिकट नहीं मिलने से नाराज सुधा दुवेदी ने कॉंग्रेस से चुनावी मैदान में उतरनी की ठान ली अब दावा ये कर रही हैं कि इस बार सरेनी सीट पर उनकी जीत तै है उत्तर प्रदेश में कांग्रेस की एक मात्र सांसत इसी राइबरेली से हैं और हम मौझूद हैं राइबरेली की सरेनी सीट पर और हमारे साथ हैं कांग्रेस की प्रत्याशी सुधा दिवेदी जे धोलक मजीरे के साथ महिलाओं की टोली के साथ प्रचार करने के लिए निकली हुई है और हम इनसे बात करते हैं जानने की कोशिश करते हैं कि इस बार ये लखनव जाने की तैयारी में हैं तो किस तरीके की तैयारी है ताकि आसानी से लखनव का सफर तै हो जाए सबसे पहले तो आपको नमस्कार कि आप जन्मानस की बीच आए और देखा आपने कि सारा समर्थन हमें मिल लहा है और इसलिके साथ पूरी तयारी है और काफी बर्चर कर जो है हमें पूरा समर्थन मिल लहा है और पूरा 101% हमारी जीत होगी और हम जनता की सेवा और विकास करे ये बताईए लखनवु जाने के रास्ते में जो है कितनी चुनोतिया हैं? सेवा है तो कोई चुनोतिया नहीं है, हमारा कार सेवा है, हम जन्मानस की सेवा करना चाहते हैं, और सेवा करने वाले के साथ तो सभी सहियो करते हैं.